एक प्रश्न, जब बाबा कहते हैं बेहद का वेराग्य रखो, बेहद की वेराग्य वरती, तो ये बेहद की वेराग्य वरती थोड़ा स्पष्ट करें गिरा दी हैं? बेहद की वेराग्य वरती बना, किसी के तरफ, आत्मा के तरफ, पधारत के तरफ, अटेच्मेंट नहीं हो, आशक्ती नहीं हो, एकदम जैसे यूज भी करते हैं, जैसे दवाई जरूरी समझ करके यूज करते हैं, दवाई में कभी लगा और नहीं लगेंगा। मजबूरी से जरूरी समझ के, आवशक समझ करके लेते हैं, तो ऐसे ही कोई भी पधारत या कोई भी आत्मा का समंद, उस अकर्शन से, लगाओ के अकर्शन से, हमारे पास नहीं हो, न आत्मा, न पधारत, न कोई संसकार, कोई संसकार से भी, समझो हमारी नेचर है, हम कह देते हैं, मैं चाहती नहीं हूँ, लेकिन मेरी नेचर आप ही काम कर लेती है, क्या करूं। लेकिन नेचर है तो पुरानी ना, और पुरानी नेचर जब हम कहते हैं, हम मरजीवा बन गए, ब्रहमान बन गए, तो शुद्रपन के संसकार भी तो मर गए, या संसकार बच गए और मैं ब्रहमान, शुद्र से ब्रहमान बन गई, तो संसकार भी तो मर गए न पुराने तो इसलिए कोई भी पुराने संसकार अपने पदहरत की आकरशन, समंद की आकरशन आत्माओं के कनेक्शन की, आधार की ये कोई भी आकरशन नहीं हो मैं आत्मा हूँ और बाबाई मेरा संसार है बाबा ही मेरा पधारत देने वाला है बाबा ही सर्वसमंदी है एक ही के उसमें रहें इसको कहते है बेहत का वेरा कोई भी लगाओ नहीं हो वेराग मानज कहां लगाओ नहीं सेवा में भी नहीं मेरा जिग्यासू, मेरा सेंटर, मेरे जिग्यासू की मदोगरी ये भी ये भी रांग है क्योंकि मेरा तो है ही नहीं न बाबा का है